अब इंतजार हुआ खत्म, teachers adda की पूरी टीम आ रही है आपके शहर।
टीचर्स द्वारा फ्री काउंसलिंग और गाइडेंस पाने के लिए।
मिले हमसे इस सोमवार 11 अप्रैल सुबह 11 बजे मुखर्जी नगर और जीटीबी नगर।
फ्री रजिस्ट्रेशन के लिए इस वीडियो के नीचे दिए गए लिंक पर जाकर रजिस्टर करें अथवा कॉल करें eight seven five zero five zero double eight four zero पर।
अब इंतजार।
हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अड्डा 247 के official YouTube channel teachers adda पे और मैं Amit Singh, faculty of science, आप सभी के सामने हाजिर हो चुका हूं। और जैसे मैंने पिछले हफ्ते भी बताया था कि हर रविवार आप सभी के लिए DSSSB स्पेशल संडे लेके आएगा इजीएस्ट क्वेश्चंस पे एक मैराथन जो आपकी DSSSB के 50% पोर्शन को कवर करेगा। जितने भी हमारे इजी क्वेश्चंस हैं जिसमें सबसे कम टाइम हमें देना है, उन सब सवालों की जिस्ट एवरी संडे आपको मिलती रहेगी। और मंडे टू फ्राइडे यानी 5 दिन आपको पेपर 2 के उन हिस्सों को जो moderate to difficult level questions होते हैं उनको सॉल्व कराया जाएगा। तो आइए सेशन में पार्टिसिपेट करते हैं। और जो लोग पेड बैच में अभी तक अपनी एनरोलमेंट नहीं लिए हैं बेटा, 21 तारीख से target batch for DSSSB TGT, TGT natural science and PGT chemistry physics and biology आ रही है। आपकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अगर आपकी प्रिपरेशन नहीं है तो जल्दी से इस बैच को ज्वाइन कर लें। बैच ज्वाइन करने के लिए करना क्या है, अड्डा 24/7 ऐप को डाउनलोड करना है। अड्डा 24/7 ऐप को डाउनलोड करने के बाद सीधे स्टोर में जाने के बाद आप DSSSB TGT natural science batch purchase करते हैं। और अगर आगे के बैच परचेज करने हैं या कोई और एग्जामिनेशन की आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सीधे परचेज करोगे टीचिंग का महापैक, टीचिंग का महापैक, जिसमें सारे बैचेस आपको 12 महीने तक मिलते रहते हैं। अब टीचिंग का जब महापैक लोगे तो एक सर्टेन कॉस्ट है, लेकिन मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए कूपन कोड अप्लाई करना Y223, जिससे आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। पहला सवाल स्क्रीन पे ये रहा कि a piece of cork is embedded inside an ice block which floats in water. What will happen to the level of water when all ice melts? जब कॉर्क का एक टुकड़ा एक बर्फ ब्लॉक के अंदर एम्बेडेड होता है तो पा, जो पानी में तैरता है, जब सारी बर्फ पिघल जाएगी तो पानी का स्तर क्या होगा? जल्दी जल्दी बताएंगे क्या होगा। It will go down, it will go up, it will remain same. तो याद रखिएगा, कभी भी कोई एक सिस्टम में बर्फ है और वो गल रहा है तो पहले से भी वो सिस्टम का पार्ट ही था, बाद में भी वो सिस्टम का पार्ट ही रहा, तो कोई बदलाव नहीं होगी। Option number C will be the right answer. अगला सवाल question number 2। When a body is immersed in a fluid, the force of buoyancy of the fluid on the body depends on. कहता है कि जब किसी पिंड को किसी द्रव में डुबोया जाता है तो शरीर पर द्रव्य के प्रवाह का बल निर्भर करता है। किसके ऊपर? शरीर की विसर्जित मात्रा के ऊपर, तरल के घनत्व के ऊपर, या फिर स्थान के गुरुत्वाकर्षण के कारण, या ऊपर के सारे बयान सही हैं। तो जब भी कोई बॉडी इमर्स होती है यानी डूबती है किसी द्रव्य में, तो उसके वॉल्यूम पर भी डिपेंड करता है, उसके घनत्व पे भी डिपेंड करता है, और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी गुरुत्व, गुरुत्वाकर्षण के बल के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर आपका क्या होगा? Option number D will be the right answer. तो आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला सवाल, तेजी से, टाइम मैनेजमेंट मैंने बताया था जब DSSSB मैराथन हो तो इसमें वक्त नहीं दिया जाएगा, बहुत तेजी से जवाब देना है, सवाल देखते जवाब आना चाहिए। A pressure gauge for fluids is called, तरल पदार्थ के लिए दबाव नापने का यंत्र क्या कहा जाता है? तो इसका सही जवाब आपका क्या होगा? Manometer will be the right answer. Lactometer शुद्धता दूध का, एनीमोमीटर वायु की गति, हाइड्रोमीटर जल के घनत्व। अगला सवाल question number 4, the aneroid barometer uses, पारा, आसूत जल, शराब या किसी भी तरल का उपयोग करता है। एनेरॉइड बैरोमीटर मरकरी का इस्तेमाल करता है, डिस्टिल्ड वाटर का, अल्कोहल या does not use any kind of liquid. और इसका सही जवाब है कि ये किसी भी तरीके के द्रव्य का इस्तेमाल नहीं करता। Option number D is the right answer. तेजी से बच्चे अपना स्पीड बढ़ाएं। अगला सवाल question number 5, a device used to measure height above sea level, समुद्री सतह से ऊपर ऊंचाई को मापने के लिए किस यंत्र का इस्तेमाल किया जाता है? अल्टीमीटर, एनीमोमीटर, डायलाटोमीटर या पोटेंशियोमीटर। तो विभव मापी किसी दो बिंदुओं के बीच विभवांतर को मापता है, डायलेटोमीटर सतह की वक्रता को मापता है, एनीमोमीटर वायु की गति को मापता है और अल्टीमीटर ऊंचाई को मापती है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर ए आपका होगा। अगला सवाल question number 6, instrument used to measure atmospheric pressure, वो यंत्र जो वायुमंडलीय दाब को मापता है। पायरोमीटर विकिरण को मापता है, यूडियोमीटर गलत हो जाएगा, हाइड्रोमीटर गलत हो जाएगा। सही जवाब क्या होगा? Option number C will be the right answer. ठीक है, अगला सवाल question number 7, a hydraulic brake in an automobile uses, hydraulic brake जो ऑटोमोबाइल में हम यूज करते हैं वो किसका इस्तेमाल करता है? एक तरल का जो ब्रेकिंग बल को संचारित करता है, या चालक द्वारा लगाया हुआ बल, या hydrogen gas and not any liquid, hydrogen gas और कोई और तरल नहीं, या फिर वैक्यूम ब्रेक, या फिर एक वैक्यूम ब्रेक का इस्तेमाल करता है। क्वेश्चन नंबर 7 क्या होगा सही जवाब? इसका सही जवाब होगा एक तरल का इस्तेमाल करता है ब्रेकिंग फोर्स के लिए। अगला सवाल का जवाब आपका क्या होगा? Mercury is used in barometer because, barometer में पारे का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि, क्या होगा जवाब? Its density being very high, इसकी घनत्व ज्यादा है। At ordinary temperature its vapour pressure is small, साधारण तापमान पर इसका वाष्प दाब छोटा होता है। It is opaque and does not wet glass, या all of the above are correct. तो इसका सही जवाब क्या होगा? सारे जवाब सही हैं। सतह को गीला नहीं करता, अपारदर्शी है, घनत्व ज्यादा है, तो option number D is the right answer. अगला सवाल, the hydraulic jack to lift heavy vehicles, भारी वाहनों को उठाने के लिए जिस जैक का इस्तेमाल करते हैं, जो तरल का इस्तेमाल करता है ऑटोमोबाइल सर्विस स्टेशंस में, is the application of Pascal, Archimedes, Boyle's law, Hooke's law. बहुत आसान सा सवाल है और इसका सही जवाब क्या होगा? पास्कल के नियम का इस्तेमाल करता है, हाइड्रोलिक ब्रेक हो, हाइड्रोलिक जैक हो, हाइड्रोलिक लिफ्टर्स हो। So correct option option number A, या हाइड्रोलिक क्रशर्स ही क्यों ना हो। अगला सवाल question number 10, The instrument used to determine relative density of a liquid by the principle of flotation is. Flotation के सिद्धांत द्वारा तरल के सापेक्ष घनत्व को निर्धारित करने के लिए उपयोग किए जाने वाला उपकरण क्या होगा? हाइग्रोमीटर, हिप्सोमीटर, हाइड्रोमीटर या डेंसीमीटर? और इसका सही जवाब option number C, hydrometer is the right answer. Hydrometer is the right answer. अगला सवाल question number 11, a lactometer is used to, एक लैक्टोमीटर का उपयोग किया जाता है विशिष्ट गुरुत्वाकर्षण का पता लगाने के लिए, तरल पदार्थों की मात्रा को मापने के लिए, दूध की शुद्धता का परीक्षण करने के लिए, या फिर कार बैटरी में एसिड की ताकत निर्धारित करने के लिए। इसका सही जवाब क्या होगा? दूध की शुद्धता का मापने के लिए, मापन करने के लिए लैक्टोमीटर का, और खारेपन के मापने के लिए सलाइनोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। अगला सवाल, solids have definite shape, this is because, ठोसों का एक निश्चित आकार होता है किसकी वजह से? फोर्स ऑफ कोहेशन, ससंजक बल, फोर्स ऑफ कोहेशन बहुत ज्यादा होता है, फोर्स ऑफ एडहेशन यानी असंजक बल बहुत ज्यादा होता है, या फोर्स ऑफ एडहेशन बहुत कम होता है। क्या होगा जवाब बताइए? पहले में ससंजक कम, दूसरे में ससंजक ज्यादा, तीसरे में असंजक ज्यादा, चौथे में असंजक कम। और इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, बहुत सही, option number B is the right answer. तेजी से बच्चों, देखो नाम एक एक का नहीं ले पाऊंगा because marathon है, अभी नाम लेना पॉसिबल नहीं है, बस आप लोग पार्टिसिपेट करते रहें। अगला सवाल question number 13, the attraction of unlike molecules at the common surface is known as, the attraction of unlike molecules at the common surface is known as adhesion, cohesion, surface tension या कैपिलैरिटी। और इसका सही जवाब क्या होगा? बिल्कुल सही, option number A, adhesion is the right answer. Attraction of unlike, समझ लो ए और बी है तो उसके बीच लगेगा एडहेशन, उसके बीच लगेगा एडहेशन, और ए और ए है तो इसके बीच में लगेगा कोहेशन, ध्यान रखिएगा, मतलब सेम टाइप ऑफ मॉलिक्यूल्स के बीच कोहेसिव फोर्स, अनलाइक मॉलिक्यूल्स के बीच में एडहेसिव फोर्स। अगला सवाल question number 14, in a river the currents are fastest fastest where the river is. कहता है कि एक नदी में धाराएं सबसे तेज होती हैं जहां नदी क्या होती है? चौड़ी और उथली, संकीर्ण और उथली, चौड़ी और गहरी या संकीर्ण और गहरा। Wide and shallow, narrow and shallow, wide and deep, narrow and deep. क्या होगा जवाब क्वेश्चन नंबर 14? बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर बी, जो नैरो हो और शैलो हो उसमें धाराएं तेज होगी, जो गहरी होगी, जो गहरी होगी, शांत होगी, वही आ, सबसे डेंजरस भी होती है, याद रखिएगा। और उसमें करंट्स यानी जो धाराएं होती हैं वो बहुत स्लो होती हैं। अगला सवाल, pieces of camphor placed on water move above rapidly, this is because of. कहता है कि पानी पर रखे कपूर के टुकड़े तेजी से बढ़ते हैं, इसकी वजह क्या है? डिफ्यूजन, विस्कोसिटी, सरफेस टेंशन या कैपिलैरिटी। और इसका सही जवाब क्या दोगे आप? इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी, घनत्व की वजह, पृष्ठीय तनाव की वजह से, सतह तन, सतही तनाव की वजह से ऐसा होता है कि कपूर के टुकड़े यानी कैम्फर के टुकड़े तेजी से आगे बढ़ने लगते हैं। वैसे कैम्फर यानी कपूर को देखो तो ठोस अवस्था से डायरेक्ट गैसीय अवस्था में बदलता है उस एक विधि द्वारा जिसे हम सब्लिमेशन कहते हैं, हिंदी में कहते हैं, वर्ड वो एकदम दिमाग पे नहीं चढ़ रहा, हिंदी में इसे हम कहते हैं पुनः निर्माण is freezing and sublimation is ऊर्ध्वपातन। Sublimation को हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं, जिसमें सॉलिड गैस में बदल जाती है या गैस डायरेक्टली सॉलिड में बदल जाती है। अगला सवाल question number 16, in compact porous soil the rising of water is due to. Compact झरझरे मिट्टी में पानी का बढ़ना होता है कैपिलरिटी, कोहेशन, एडेशन या विस्कोसिटी। किस वजह से पोरस सॉइल में जिसमें दरारें पड़ी होती हैं उस मिट्टी में पानी जो जाती है वो कैसे जाती है? इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल कैपिलरिटी है ना, केशिकात्व की वजह से। इसे हम क्या कहते हैं? केशिकात्व, केश नलियां बनी होती हैं, है ना, जिसे हम कैपिलरी ट्यूब्स कहते हैं, केशिकात्वों के वजह से। अगला सवाल question number 17, the mixing of two gases as a result of random motion of molecules is. कहता है कि अगर दो गैस मिले लगातार मोशन की वजह से तो उसे हम क्या कहते हैं? डिफ्यूजन, इफ्यूजन, वेपोराइजेशन, सब्लिमेशन, प्रसार, बहाव, वाष्पीकरण या ऊर्ध्वपातन। 17 है, जवाब क्या होगा? बिल्कुल सही जवाब ए, डिफ्यूजन, विसरण उसे कहते हैं। जैसे परफ्यूम के बोतल से परफ्यूम जब बाहर निकलता है तो गैसों के बीच वो मिश्रित हो जाती है और पूरा रूम जो होता है वो एक अच्छे ओडर के साथ भर जाता है। When a bottle of perfume, देखो अगला सवाल ही वो आ गया कि when a bottle of perfume is opened in the corner of a room the smell spread soon throughout the room, this is an example of. तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, डिफ्यूजन ही होगा। कि जब किसी कमरे के कोने में इत्र की बोतल खोली जाती है तो गंध पूरे कमरे में फैल जाती है, इसका एक उदाहरण विसरण है। सही जवाब क्वेश्चन नंबर 18 का डी होगा। ठीक है, अगला सवाल question number 19, when a bowler spins a ball, जब एक बॉलर बॉल स्पिन कर रहा होता है तो it changes its direction in air, this is due to, किस वजह से वो चेंज करती है? Turbulence caused by the wind, हवा के वजह से एक रुकावट आती है, बुयांसी ऑफ एयर, वायु का उछाल, unequal pressure acting on it, या sudden change in the direction of the wind. और इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, उस पर असमान दाव, है ना, एक जगह पे हम कम दबाव देते हैं और दूसरे पे ज्यादा, मतलब अगर स्पिन कराना हो तो किसी एक तरफ हम लोग पकड़ते हैं या दूसरे तरफ पकड़ते हैं, या अगर लेग स्पिन कराना है या फिर ऑफ स्पिन कराना है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ चलते हैं। यहां भी जब बॉल फास्ट बॉलर स्विंग कराता है ना तो सीम से या तो लेफ्ट या तो राइट पकड़ता है, तो अगर राइट पकड़ रहा है तो इन स्विंग कराने वाला है, अगर लेफ्ट पकड़ रहा है तो आउट स्विंग कराने वाला है। ठीक है, The property of a fluid by which it resists its relative motion within itself is known as cohesive force, surface tension, diffusion या viscosity. एक तरल पदार्थ की संपत्ति जिसके द्वारा यह अपने भीतर की सापेक्ष गति को रोक देता है उसे कहा जाता है एकजुट करने वाला बल, सतही तनाव, प्रसार या श्यानता। और इसका सही जवाब आप लोग क्या दोगे? बिल्कुल सही, श्यानता यानी विस्कोसिटी। अब देखो कोई एक बॉटल से पानी गिरा देता है तो पानी आराम से बह जाती है, लेकिन अगर शहद गिराता है तो शहद ऐसे ऐसे करके यहीं रुक जाती है। क्यों? इसके बीच में श्यानता ज्यादा है। ये मान लिया हनी है और ये मान लिया वाटर है, तो वाटर जल्दी फैल गया तो वो अपने मोशन को रोक नहीं पा रहा, और उसके मोशन को रोक रहे हैं उनके कण, लेकिन उतना तेजी से नहीं जितने शहद के अणु उनको रोक पा रहे हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ चलते हैं।
Powder clings to the skin, powder अक्सर हमारे त्वचा से चिपक जाती है, किस वजह से? कोहेशन, एडहेशन, कैपिलरिटी या एब्जॉर्प्शन। तो ऑब्वियस सी बात है एडहेशन की वजह से, क्योंकि स्किन अलग है मॉलिक्यूल, पाउडर अलग है मॉलिक्यूल, तो असंजक बल की वजह से चमकेगा, चिपकेगा, ठीक है ना, चमका आपको। अगला सवाल, the fact that two large ship, कहती है कि दो बड़े बड़े जहाज जब चल रहे होते हैं परस्पर तो आगे चल के वो टकराव के अवस्था में आ जाते हैं, इनका कारण, इसकी वजह क्या होती है? Bernoulli's principle, magnetic property of the ship material, Newton's third law of motion, earth gravitation. इसका सही जवाब बर्नौली का प्रमेय है। बर्नौली का प्रमेय स्ट्रीमलाइन मोशन को दिखाता है, जहां पे एक पाइप से अगर पानी बहा रहे होते हो तो आगे चल के स्ट्रीमलाइन बहुत ही पतली धारा से निकलती है, जहां पे स्पीड भी बढ़ जाती है, ओवरऑल वॉल्यूम और अदर जो फ्लूइड के जो वेरिएबल्स होते हैं वो कांस्टेंट रहते हैं। यही बर्नौली का प्रमेय है। अगला सवाल question number 23, A man weighing 50 kilogram floats on the water in a lake. His apparent weight is, अगर वो तैर रहा है तो उसका औसतन कितना होगा? जीरो होगा, क्योंकि आर्किमिडीज का सिद्धांत यह कहता है कि when a when a particle is completely or partially immersed in a fluid, the weight displaced by it is equal to the volume of water it has displaced. तो अगर वो ऐसे तैर रहा है, इसका मतलब अपने पूरे भार का जो अपने पूरे भार के बराबर जल उसने विस्थापित भी नीचे से की होगी, तो उसका आभासी भार कितना होगा? जीरो, शून्य होगा। अगला सवाल question number 24, the attraction between similar molecules is called. Similar molecules के बीच में ससंजक बल यानी कोहेसिव फोर्स कहते हैं, एकजुटता या ससंजक का बल। अगला सवाल question number 25, barometer was invented by, barometer किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था? Michael Faraday, Torricelli, Thomas Alva Edison या बेंजामिन फ्रैंकलिन। और इसका सही जवाब क्या होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर बी, टॉरिसेली ने बैरोमीटर का खोज किया था, आविष्कार किया था, खोज नहीं आविष्कार किया था। अगला सवाल, the unit of heat energy is calorie. बेटा इतना देखना ही नहीं है, तो अब यहाँ पे हीट एनर्जी बोला है, हीट नहीं बोला है, तो हीट की कैलोरी होती है, लेकिन अगर हीट एनर्जी की अगर बात की जाए तो ऑप्शन नंबर सी जूल होगा, ठीक है ना। वर्क, पावर, एनर्जी सबकी जूल ही होती है। व्हाट क्या होता है? Work done per unit time, मतलब वर्क बाय टाइम होती है, ठीक है ना। अगला सवाल question number 27, solar radiation is preferred to other sources of energy because, सौर ऊर्जा बाकी और ऊर्जाओं के स्रोत के सापेक्ष में सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है, क्यों? यह व्यवहारिक रूप से अटूट है, यह ऊर्जा का सबसे सस्ता रूप है, इससे प्रदूषण नहीं होता, या ऊपर के सभी। तो ऑप्शन देखने के हिसाब से तो सारे ऑप्शन हमें सही लग रहे हैं कि इट इज प्रैक्टिकली इनएग्जॉस्टेबल, इसे बर्बाद आप कर ही नहीं सकते। रोज सूर्य उगता है, जाएगा, डूबेगा, फिर आएगा, सबसे सस्ता भी है और कोई प्रदूषण नहीं मचाता, तो ऑप्शन नंबर डी सही जवाब होगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ चलते हैं। The direction of heat flow between two object depends on, अगर ऊष्मा का स्थानांतरण हो रहा है, ताप प्रवाह हो रही है, तो दिशा किस पर निर्भर करती है?
उनकी गर्मी सामग्री, उनकी जनता, उनके तापमान या चाहे वे ठोस, तरल या गैसीय अवस्था में हो। किस पे डिपेंड करता है भाई क्वेश्चन नंबर 28? बेटा ये डिपेंड करता है कि उनका तापमान कैसा है ना, हायर टू लोअर, मतलब when there is a heat transfer it is always between a higher body to a lower body, मतलब हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन तक ऊष्मा का बहाव होता है। तो सही जवाब option number C will be the right answer. अगला सवाल question number 29, metals are good conductors of heat. जो धातु होते हैं वो अच्छे चालक होते हैं ऊष्मा के, क्योंकि they contain free electrons, their atoms are relatively far apart, their atoms collide frequently, they have reflecting surfaces. और इसका सही बयान यह है कि इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, उनका परमाणु अपेक्षाकृत अलग है, उनके परमाणु अक्सर टकराते हैं या उनके पास सतहों को प्रतिबिंबित करना है। और इसका सही जवाब क्या होगा बेटा? ऑब्वियस सी बात है, दे कंटेन फ्री इलेक्ट्रॉन्स। कोई भी अगर अच्छा चालक है मतलब उनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि ट्रांसफर किए जा सकते हैं, आयनिक बॉन्ड बना लेते हैं। अगला सवाल question number 30, A temperature between uh, below below absolute zero for an uh, ideal gas cannot be attained, is impossible, does not exist at all या cannot be obtained experimentally. और बेटा इसका भी सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, क्योंकि ये इम्पॉसिबल है, ना ही आप किसी एक्सपेरिमेंट में, ना ही कभी आप प्राप्त कर सकते हैं और ये मौजूद भी नहीं होता, तो हम कह सकते हैं इज इम्पॉसिबल। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number C. अब फिजिक्स के ऊपर हमने 30 सवाल प्रैक्टिस किए, अब आगे बढ़ते हैं अगले सीरीज की तरफ। तैयार है ना? कितने मिनट में हम लोगों ने किया? लगभग 30 मिनट में हमने 30 सवाल कर लिए, ठीक है ना, एक एक मिनट में। यही स्पीड मेंटेन करना है बेटा अगले 40 सवालों के लिए। अगले 40 सवाल आ चुके हैं। DNA is a component of mitochondria, chloroplast, cytoplasm या ए एंड बी बोथ। जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब। मैं पानी पी लूं। रैपिड फायर है बेटा, एकदम रैपिड फायर है, और रैपिड फायर में ऐसे ही परफॉर्म करते हैं, धड़ाधड़। मजा आ रहा है? जल्दी बताइए डीएनए किसका कंपोनेंट है? माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, साइटोप्लाज्म या ए एंड बी बोथ। कोई दिक्कत नहीं है डी में, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट, इसीलिए तो ये सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली भी कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल, one of these is double membrane organelle, lysosome, mitochondria, nucleus या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इनमें से डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली एक तो है और वो है बेटा माइटोकॉन्ड्रिया, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी बॉडी, ये सब डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली है। अगला सवाल, The cell organelle containing the flattened membrane bound cisternae are located near the nucleus is, कहता है चपटा झिल्ली घिरा सिस्टर्नी युक्त सेल ऑर्गेनेली नाभिक के पास स्थित है, उसे हम माइटोकॉन्ड्रिया में देखते हैं, गोल्गी बॉडी में देखते हैं, सेंट्रियोल्स में देखते हैं, न्यूक्लियोलस में देखते हैं। तो इसका सही जवाब है option number B, Golgi bodies में हम ये देखते हैं, गाल्गी काय में देखते हैं। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला सवाल, बायोलॉजी वालों, पीजीटी बायोलॉजी वाला फोकस करो। The entry of mineral ions in a plant cell during absorption is by passive absorption, active absorption, osmosis या एंडोसाइटोसिस। जब खनिजों का किसी सेल में एंट्री होता है तो किसके द्वारा होता है, किस प्रक्रिया के द्वारा होता है? तो इसका एक्टिव अब्जॉर्प्शन की वजह से होता है, एनर्जी की जरूरत पड़ती है। Option number B will be the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है? सुसाइडल बैग्स ऑफ सेल। कौन है भाई सुसाइडल बैग्स ऑफ सेल? इसमें टाइम मत लो। प्लास्टिड्स नहीं, लवक कहां से सुसाइडल हो गया, ये तो एनर्जी ही देता है। राइबोसोम इंजन ऑफ सेल है, तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि इनके पास एक्टिव हाइड्रोजन पंप है, एक्टिव एच प्लस पंप है, ठीक है। और इसके पास हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स भी होती हैं, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स भी होती हैं जिनको कई नामों से जानते हैं, कार्बोहाइड्रेजेस, न्यूक्लिएजेस, प्रोटीएजेस, लाइपेजेस। अगला सवाल question number six, the power house of cell is plastid, गलत, राइबोसोम गलत, गोल्गी कॉम्प्लेक्स गलत। Option number A is the right answer. अगला सवाल question number seven, vesicles are essentially for normal functioning of Golgi apparatus because they provide energy for chemical reactions, they move proteins and lipids between different parts of the organelle, they contribute to the structural integrity of the organelle, they produce the sugars that are added to the proteins. क्या होगा जवाब? ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही जवाब। इसका सही जवाब क्या होगा? They move proteins and lipids between different parts of the organelle, यही काम होता है वेसिकल्स का। तो सही जवाब क्या हो गया? Option number B will be the right answer. Option number B will be the right answer. अगला सवाल question number eight, amino acid chains built by ribosomes then move to the Golgi apparatus, lysosome, endoplasmic reticulum या माइटोकॉन्ड्रिया। अमाइनो एसिड्स जिसे राइबोसोम बनाता है वो कहां जाती है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जाती है, जिसे हम एसईआर और आरईआर के नाम से जानते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन है सिंपल टिश्यूज आर पैरेन्काइमा। तो simple permanent tissue parenchyma, sclerenchyma, collenchyma. कहीं आपको दिख रहा है स्थूलोतक, मृदोत्तक, दृढ़ोत्तक? तो देखो सी में दिख रहा है पैरेन्काइमा, जाइलम, स्क्लेरेन्काइमा, तो सी गलत। Parenchyma, collenchyma, sclerenchyma, option number B is the right answer, है ना, B is the right answer. Parenchyma को कहते हैं स्थूलोत्तक, कोलेनकाइमा को कहते हैं हम मृदोत्तक, और स्क्लेरेन्काइमा को हम कहते हैं दृढ़ोत्तक, ठीक है ना, जिसमें parenchyma, collenchyma living tissue, sclerenchyma dead tissue. अगला सवाल question number ten, the living cells provide tensile strength और कहता है कि वो जीवित कोशिकाएं जो तन्य बल प्रदान करती हैं उसे पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा या स्क्लेरोटिक सेल्स किस क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, कोलेनकाइमा लचीलापन या इलास्टिसिटी प्रदान करती है, और इसी से हम कह सकते हैं कि हाँ वो तन्य बल भी प्रदान करती है। Option number B is the right answer. Rapid fire, rapid fire बेटा, चालीस सवाल हो गए और कितने बचे हैं? तीस सवाल बचे हैं। आज मैं आपके लिए लेके आया था चालीस प्लस तीस, सत्तर सवाल लेके आया था बेटा। अगला सवाल, The energy energy currency of the cell is ADP, ATP, NADP, FADP। बेटा इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B. Energy currency adenosine triphosphate को कहते हैं, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट को नहीं कहते हैं, निकोटिनामाइड एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड फॉस्फेट को भी नहीं कह सकते, और फ्लेविन एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड फॉस्फेट को भी नहीं कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए, सी और डी गलत है, B is the right answer. अगला सवाल question number 12, the organelle that is present only in plant cells, वो कोशिका तो जो सिर्फ पौधे की कोशिकाओं में ही मौजूद है, माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, राइबोसोम या प्लास्टिड। और इसका सही जवाब क्या होगा? जो पौधे में मौजूद है, माइटोकॉन्ड्रिया, ईआर, राइबोसोम और प्लास्टिड। तो पौधे में जो सिर्फ मौजूद है, सिर्फ पौधे में मौजूद है वो है plastid. Option number D is the right answer. लवक, अवर्णी, वर्णी है ना, या हरित लवक जिसे हम क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, अल्यूरोप्लास्ट, एलायोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट जिसके नाम से भी जानते हैं बेटा, वो लवक है। अगला सवाल question number 13, quiescent centre is found in root tip, cambium, shoot tip या लिफ। शांत केंद्र किसमें पाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 13 बेटा क्या होगा जवाब? Option number A, root tip पे क्वाइसेंट सेंटर पाया जाता है। Option number A is the right answer. अगला सवाल, the conducting cells of xylem are tracheary element, sieve cells, companion cells, all of the above. Of xylem पूछा है तो बेटा सीव एलिमेंट्स तो फ्लोएम का है ना, सीव तो फ्लोएम का है, तो इसमें कैसे आप जवाब दे सकते थे? कंपेनियन सेल्स भी फ्लोएम का है, ऑल ऑफ the above हो नहीं सकता था, तो ट्रकाइड्स होता है जाइलम में, तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, जिसे हम क्या कहते हैं? वाहिनियां, वेसल्स को कहते हैं वाहिकाएं, ठीक है। अगला सवाल question number 15, the chief function of vessels in the plant body is. Vessels का, वेसल्स का यानी वाहिकाओं का पौधे के शरीर में क्या काम है? Translocate food material, conduct water and mineral salts to support living cells, या फिर ऑल ऑफ the above. तो उनका काम है to conduct water and mineral salts. Vessels किसका घटक है? जाइलम का। और जाइलम का काम क्या है? वाटर और मिनरल्स का, वाटर और मिनरल्स का एक जगह से दूसरे जगह स्थानांतरण, खनिज और जल का। तो B is the right answer. अगला सवाल question number 16, inner surface of fallopian tubes, bronchi and bronchioles are lined by. कहता है अंदर के सतह को अगर हम देखें फैलोपियन ट्यूब्स के, ब्रोंकाई के और ब्रोंकियोल्स को, तो वो किससे बने हुए हैं? Squamous epithelium, ciliated epithelium, columnar epithelium या क्यूबिकल एपिथेलियम। और इसका सही जवाब option number B, ciliated epithelium से ये बने हुए हैं, तभी चीजों को ये ट्रैप कर पाते हैं। जैसे स्पर्म सेल्स की बात करें, ट्रैकिया को अगर हम देखें तो म्यूकस सेल्स या बाहर के जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उनको ट्रैप करने की कोशिश करते हैं। अगला सवाल question number 17, the organelles that contain their own genetic material are. वो कोशिकात्व जिनके पास अपनी अपनी अनुवांशिक पदार्थ है उसे माइटोकॉन्ड्रिया वैक्यूल कहते हैं, प्लास्टिड गोल्गी कॉम्प्लेक्स कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया प्लास्टिड कहते हैं, राइबोसोम न्यूक्लियोलस कहते हैं, न्यूक्लियोलस, हाँ न्यूक्लियोलस कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 क्या होगा जवाब? ऑप्शन नंबर सी, बहुत सही, माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड्स का अपना ओन जेनेटिक मटेरियल होता है। ग इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल question number 18, the photosynthetic pigment is chlorophyll, chromophyll या क्रोनो नहीं होगा, क्रोमोफिल, ज़ैंथोफिल या फ्यूकोज़ैंथिन। फोटोसिंथेटिक पिगमेंट इनमें से कौन है? प्रकाश संश्लेषी। बेटा फोटोसिंथेसिस आपको पढ़ाया है तो गलती मत करना, क्लोरोफिल इसका राइट आंसर होगा। अब क्या सोच रहे हो, क्लोरोफिल ए और, uh, क्या बताया था मैं, बीटा कैरोटीन, मैंने क्या बताया था, these are the universal pigments of alga. अरे भाई, यूनिवर्सल पिगमेंट्स ऑफ एल्गा। और, um, फोटोसिंथेसिस में क्लोरोफिल तो होगा, किसी में ए होगा, किसी में बी होगा, किसी में सी होगा, किसी में डी होगा, किसी में ई होगा। अगला सवाल question number 19, average life span of human RBC. आंख बंद करके 120 दिन, वैसे 120 से 127 दिन तक भी होती है ना, ठीक है ना, कभी कभी 120 से 127 दिन तक भी जीती है। ए बी डी तो नहीं होगा। अगला सवाल question number 20, which set clearly identify striated muscles? धारीदार मांसपेशियां कौन बताती हैं? Cylindrical, syncytial, unbranched, spindle, unbranched, uninucleated, cylindrical, striped, nucleated, cylindrical, striped, branched. बेलनाकार, सिंसिशियल, अनब्रांच, अनब्रांच्ड, अनब्रांच्ड मतलब जिसमें शाखाएं नहीं होती। तो क्वेश्चन नंबर 20 का सही जवाब क्या होगा? तेजी से बेटा, वो सिलिंड्रिकल होते हैं, सिंसिशियल होते हैं और अनब्रांच्ड होते हैं, उनमें कोई ब्रांचिंग नहीं होगी। ऑप्शन नंबर ए ही इसका सही जवाब है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 21 क्या कहता है भाई? Cardiac muscle cells are cylindrical, cylindrical, branched, uninucleate and voluntary. Cardiac muscles मतलब हृदय की मांसपेशियों की बात की जा रही है। Uninucleate and voluntary, uninucleate and involuntary, multinucleate and voluntary, multinucleate and involuntary. Question number 21 इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B is the right answer. बहुत सही। यूनिन्यूक्लिएटेड मतलब एक नाभिक होती है और इनवॉल्यूंटरी मतलब वो हमारे इच्छाओं के अधीन नहीं होती, वही होती है cardiac muscle. Option number B is the right answer. अगर इच्छाओं के अधीन होता तो सब अपने दिल पे काबू कर पाते। अगला सवाल question number 22, blood, phloem and muscle are tissue, organ, cell या ऑर्गन सिस्टम? जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर 22, स्वादिष्ट क्वेश्चंस हैं, स्वादिष्ट क्वेश्चंस। तो blood is a liquid fluid connective tissue, phloem is a conductive tissue, muscle is a tissue. तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number A is the right answer. अगला सवाल भाई क्या है? क्वेश्चन नंबर 23, 25वें सवाल पे थोड़ा पानी पिया जाएगा। Certain specific regions where growth takes place in plants is called and perisperm, endosperm, meristem या स्टील। तो जहां ग्रोथ हो, जहां ग्रोथ हो उसे हम विभज्योतक उत्तक कहते हैं। Option number C is the right answer. जहां विभाजन हो सके वहीं वृद्धि होगी। अगला सवाल question number 24, the fibrous tissue which connects the two bone. तो जब भी ऐसी क्वेश्चन आए तो बस एक टोटका याद रखना, B B L and B M T.
बीबीएल और बीएमटी। मतलब जब भी बोन बोन से जुड़ेगा तो लिगामेंट से जुड़ेगा, जब भी बोन मांसपेशी से जुड़ेगी तो टेंडन से जुड़ेगी। तो bone to muscle tendon and bone to bone ligament. तो इधर क्या ऑप्शन में लिगामेंट दिख रहा है आपको? लिगामेंट दिख रहा है क्या? लिगामेंट दिख रहा है। तो option number C is the right answer, स्नायु जिसे कहते हैं। अगला सवाल question number 25, largest number of cell bodies of neuron in our body are found in retina, spinal cord, brain या टंग। बड़ा अच्छा सवाल है क्वेश्चन नंबर 25। बताइए कि सबसे ज्यादा तादाद में जो न्यूरॉन्स हैं हमारे शरीर में कहां पाए जाते हैं? रेटिना, स्पाइनल कॉर्ड, ब्रेन या फिर टंग। क्वेश्चन नंबर 25, जल्दी से जल्दी से जल्दी से, come on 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 come on, and the correct option is option number C, brain is the right answer. काहे पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में, आगे बढ़ते रहें। Neurons are classified on the basis of number of nucleus present in cell और number of processes arising from the cell body, number of dendrites present या number of axons present. किसके आधार पे न्यूरॉन्स का क्लासिफिकेशन होता है? और सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, कितने प्रोसेसेस निकल रहे हैं, कितने प्रोसेसेस निकल रहे हैं उससे, कितने नीचे के एक्सॉन टर्मिनल्स निकल रहे हैं, उसके ऊपर डिपेंड करता है, कोशिका निकायों के आधार पर डिपेंड करता है कि न्यूरॉन किस तरीके का है। अगला सवाल question number 27, the girth of the system of root. The girth, girth का मतलब होता है मोटापा, कहता है, और द सिस्टम नहीं स्टेम या तने की मोटापा या फिर जड़ के मोटा मोटापे की अगर बात करूं तो अगर वो बढ़ रहा है तो किसके वजह से बढ़ रहा है? Apical growth, intercalary meristem, lateral meristem और नन। तो जब भी ग्रोथ बढ़ रही होती है मोटापे में तो वो इंटरकैलरी मेरिस्टम के वजह से बढ़ रही होती है, तो सॉरी लैटरल मेरिस्टम के वजह से बढ़ रही होती है। अच्छा, इसमें तो इरेज ही करना पड़ेगा। लैटरल मेरिस्टम की वजह से बढ़ रही होती है तो ऑप्शन का क्या होगा? सी होगा। तो लैटरल गर्थ में, एपिकल लेंथ में और इंटरनोडल ब्रांचिंग में, बस इस बात का ध्यान रखेंगे। Correct option C is the right answer. अगला सवाल, the process of formation of permanent tissue in plant is called scarification, differentiation, specialization या सेल थिकनिंग। कहता है कि जब भी निर्माण हो रहा होता है स्थायी ऊतकों का तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं डिफरेंशिएशन, मतलब वो बढ़ रहा है। डिफरेंशिएशन का मतलब यहां भेदभाव नहीं है, यहां का मतलब होगा डिफरेंशिएशन का मतलब और बड़े बड़े नेटवर्क में फैलना। अगला सवाल question number 29, tissues that have long and narrow cells are called. वो ऊतक जिसमें लंबे और सकरे कोशिकाएं हों उन्हें क्या कहते हैं? Cuboidal epithelium, squamous epithelium, germinal epithelium या कॉल्यूमनर एपिथेलियम। क्या होगा? बहुत सही था ऑप्शन नंबर सी। क्या दिक्कत है इसमें? जर्मिनल एपिथेलियम ही होगा, जिससे एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म निकलते हैं। ऑप्शन नंबर सी, अंकुरित एपिथेलियम। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 30, the vascular tissues of plant function is, मतलब संवहनी ऊतक का क्या काम है? सपोर्ट का, support and transport, secretion of plant hormones या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B is the right answer. Support और ट्रांसपोर्ट का, हार्मोन्स का संश्लेषण नहीं कराता ये आप transport. Option number B is the right answer. कोई दिक्कत नहीं। 10 सवाल और है, अगले सवाल का जवाब दीजिए। सवाल आपके स्क्रीन पे है, तेजी से। Which tissue lacks blood supply and heal slowly? बताइए कौन सा ऊतक है जिसके अंदर रक्त का धारा संचार नहीं है और वो धीरे धीरे ठीक होती है? Nervous, muscle, cartilage, bone and tissue. बताइए। सी, कोई दिक्कत नहीं है, कार्टिलेज उसमें, तभी तो यहाँ पे अम, कान में लोग अपनी पियर्सिंग कराते हैं, यहाँ पियर्सिंग कराते हैं तो उतनी खून नहीं निकलती क्योंकि बहुत कम सप्लाई है कार्टिलेजेस में, उपास्थि कहते हैं। अगला सवाल question number 32, the basic packing tissue is sclerenchyma, collenchyma, xylem या पैरेन्काइमा। बेसिक सबसे आम जो बुनियादी पैकिंग ऊतक है उसे हम क्या कहते हैं? पैरेन्काइमा, जिसे हम कहते हैं स्थूल ऊतक। ठीक है, अगला सवाल question number 33, the tissue in leaf stalks, leaf stalk मतलब लीफ का मतलब पत्ते का जो डंडी है, below the epidermis is made up of, वो ऊतक जो पत्ते के नीचे बनी हुई है उस एपिडर्मिस के, is made up of collenchyma, sclerenchyma, parenchyma, xylem. Epidermis के नीचे लीफ स्टॉक्स में उत्तक बना है कोलेनकाइमा से, स्क्लेरेन्काइमा से, पैरेन्काइमा से या फिर जाइलम से। इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, बहुत सही, पैरेन्काइमा स्थूल उत्तक से बना होता है, तभी वो नरम होता है और थोड़ी हल्की हल्की हरी होती है, पेल ग्रीन होती है। अगला सवाल, the thickening of walls of the sclerenchyma tissue is due to, जितना ज्यादा स्क्लेरेन्काइमा यानी दृढ़ ऊतक मोटा होता जाता है वो किसकी वजह से होता है? Due to deposition of lignin, suberin, magnesium और कैल्शियम की वजह से नहीं, ऑप्शन नंबर सी लिग्निन की वजह से। अगला सवाल question number 35, the waxy water resistant layer in the xerophytic plant. Xerophytic मतलब रेगिस्तानी इलाकों में जो ऊपर से मोम सी एक परत बनी होती है उसे हम क्या कहते हैं? एंडोडर्मिस, कॉर्टेक्स, फ्लोएम या एपिडर्मिस। और इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? बहुत सही, एपिडर्मिस कहते हैं। Option number D is the right answer. ठीक है, अगला सवाल question number 36, rapid fire, rapid fire, which of these options are not a function of ribosomes? इनमें से कौन वो फंक्शन है जो राइबोसोम का फंक्शन नहीं है? जल्दी से सोच के बताइए, टाइम दे रहा हूं आपको। हाँ जी, क्या होगा?
C is the right answer, 3 and 4। क्या बोला था आपको? Not a function पूछा था। तो it helps in manufacturing of protein बिल्कुल सही, it helps in manufacturing of enzymes बिल्कुल सही, it helps in manufacture of hormones गलत है, it helps in manufacture of starch molecules गलत है। तो 3 और 4 जो है वो गलत था, ठीक है ना, 3 और 4 जो है वो गलत था। तो option number C is the right answer. अगला सवाल question number 37, A person met with an accident in which two long bones of hands were dislocated. दो बड़ी हड्डियां हाथ के टूट गए। Which among the following may be possible reason? Tendon break, break of skeletal muscle, ligament break या areola? 37। भैया इसका सही जवाब है option number C, ligament break था, क्योंकि बोन से बोन अगर हटा इसका मतलब लिगामेंट टूट गया। तो सही जवाब option number C is the right answer. अभी थोड़ी देर पहले आप लोग को बताया भी था एक टोटका BMT और BBL, तो bone to bone ligament and bone to muscle tendon. अगला सवाल question number 38, while doing work and running, काम करते हुए और दौड़ते हुए, you move your organs like hand legs, हाथ और पैर आपके हिलते हैं। Which among the following is correct? इनमें से कौन सा सही है? Smooth muscles contract and pull the ligament to move the bones, smooth muscles contract and pull the tendons to move the bones, skeletal muscles contract and pull the ligaments to move the bones, skeletal muscles contract and pull the tendon to move the bones. क्या होगा सही जवाब? बिल्कुल सही, option number C is the right answer. Skeletal muscles contract and pull the ligament to move the bones. Option number C is the right answer. अगला सवाल question number 39, the two kidney shaped cells of the stomata are called. कहता है रंध्र की जो दो किडनी शेप्ड यानी वृक्क के रूप के जो आकृतियां हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? एपिडर्मिस, गार्ड सेल, स्ट्रोमा या फ्लोएम। क्वेश्चन नंबर 39 क्या होगा? गार्ड सेल्स कहते हैं, ठीक है ना। किडनी के शेप के जो आपको सेल्स पाए जाते हैं रंध्र यानी स्टोमाटा में, उसे हम गार्ड सेल्स कहते हैं। They are guard cells, ठीक है। और आज का आखिरी सवाल आज के 70 सवालों के रैपिड फायर मैराथन में वो ये रहा। Xylem and phloem are parenchyma, simple tissues, simple permanent tissue या कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू, तो ये दृढ़ स्थायी उत्तक हैं, जटिल स्थायी उत्तक है। Option number D is the right answer. तो आज के 70 सवालों में जिसमें 40 सवाल हमने बायोलॉजी पे करे और 30 सवाल हमने फिजिक्स पे करे, ये इजीएस्ट क्वेश्चन की एक पूरी आपको मैंने लिस्ट दे रखी थी जिससे आपको सबसे ज्यादा फायदा हो सके। अब वो बच्चे जिन लोगों ने अभी तक कुछ करने की भी नहीं सोची और बैठ के बस आराम से आ, सोच रहे हैं कि हाँ कुछ तो हो ही जाएगा, कुछ तो हो ही जाएगा, बेटा ऐसे ही कुछ नहीं होता, आपको कुछ करने के लिए कुछ करना पड़ता है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा करने की कोशिश करिए, वो ज़्यादा बेहतर होगा, है ना।
अड्डा 24/7 ऐप को डाउनलोड कीजिए, ऑल कोर्सेज में आइए, टीचिंग की आप तैयारी करते हैं, टीचिंग महापैक सीधे लीजिए और टीचिंग महापैक में देखिए आपको सारे बैचेस मिल जाते हैं और क्या ऑफर्स अवेलेबल हैं आप चेक कर सकते हैं। पहली बात, 202 किताबें, 264 वीडियो लेक्चर्स, 2842 मॉक टेस्ट, 1000 घंटे की लाइव क्लास और बेटा वैलिडिटी 12+12 की चल रही है, 6+6 की चल रही है, तो इससे बढ़िया ऑफर और क्या मिलेगा। अभी डबल वैलिडिटी चल रही है, डबल वैलिडिटी आपको मिल जाएगा कितने में, 24 महीनों के लिए। देखते हैं कूपन कोड लगाने से कितना फायदा मिलता है। Y223 coupon code रट जाओ, अप्लाई करो, आपको देखिए बारह साढ़े ग्यारह हजार के लगभग डिस्काउंट मिल गया, 77% डिस्काउंट, और वो भी 24 महीनों के लिए। तो आज की अगर वैलिडिटी छोड़ रहा है संडे स्पेशल, तो फिर नुकसान में जाओगे, क्योंकि 3334 रुपए में 12 महीने नहीं 24 महीने की वैलिडिटी मिल रही है। और टीचिंग का महापैक इसलिए बताता हूं, देखो इससे फायदा क्या है कि जितने भी प्रिपरेशंस हैं, जितने भी प्रिपरेशंस हैं, DSSSB, H TET, U TET, NDA, RSMB, ETT, car TET, UP BEd, H TET, UP TGT, UP TET, BiharTET, KVS की तैयारी करने वाले हो आप लोग, NDA, Meghalaya, UGC, EMRS, REET, RPSC की इतनी तगड़ी वैकेंसी आई है, तो अलग अलग कितने बैचेस परचेज करोगे भाई? तो the best part is go for teaching का महापैक, और वो भी अभी जो डबल वैलिडिटी में मिल रही है मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ वाई डबल टू थ्री पे तैंतीस सौ चौंतीस रुपए में, वो भी 24 महीने के लिए। मुझे उम्मीद है आज के 70 सवाल आपको थोड़ी कॉन्फिडेंस भी दिए होंगे, और कल से दोबारा अपने रेगुलर सेशंस में मिलेंगे जिसमें हम थोड़े से मॉडरेट और हाई लेवल क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे। तब तक आप अपना ध्यान रखें।